Uddhav Thackeray के बहुत ही खास नेता पर लगे घोटालों के आरोपों के बाद में पुलिस ने आज थाने में बुलाकर के पूछताछ की है। इस पूछताछ के बाद में नेता की अब गिरफ्तारी को लेकर के हलचल महाराष्ट्र में तेज होती हुई दिखाई दे रही है। इसके अलावा महाराष्ट्र में पिछले कुछ दिनों से विकास और रोजगार को लेकर के ठाकरे खेमा और उनके लाडले आदित्य ठाकरे भारतीय जनता पार्टी और एकनाथ शिंदे के गठबंधन वाली सरकार को घेरने की कोशिश कर रहे थे, जिसका आज उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis ने सबूतों के साथ में जवाब दिया है, यानी कि उद्धव की बोलती पूरी तरीके से बंद कर दी है। ठाकरे की खास नेता से पुलिस की पूछताछ कहां तक पहुंची और उनकी गिरफ्तारी को लेकर के अब क्या संभावनाएं निकल करके सामने आ रही हैं और भारतीय जनता पार्टी ने कैसे विपक्ष के खोखले दावों को खारिज कर uddhav thackeray पर तीखा प्रहार किया है, इस पर हम सिलसिलेवार तरीके से चर्चा करेंगे। लेकिन रिपोर्ट में आगे बढ़ें उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। mumbai की पूर्व महापौर और shiv sena uddhav thackeray गुट की नेता किशोरी पेडनेकर दादर में झुग्गी पुनर्विकास प्राधिकरण यानी कि एसआरए परियोजना से संबंधित धोखाधड़ी मामले में आज पुलिस के सामने पेश हुई। पुलिस ने उनकी दरअसल उन्हें समन भेजा था और आज उनका इंटरोगेशन हुआ। एक अधिकारी ने यह जानकारी दी है मीडिया के जरिए। अधिकारी ने बताया कि पेडनेकर कानूनी सलाहकारों के साथ में अपनी टीम को लेकर के दादर पुलिस थाने पहुंची और उनसे तकरीबन दो घंटे से ज्यादा तक पूछताछ की गई इस प्रकरण को लेकर के। पूछताछ के बाद में मीडिया से बात करते हुए पेडनेकर ने कहा कि पुलिस ने जो सवाल पूछे मैंने उनका जवाब दिया और बताया कि कुछ आरोप जो उनके ऊपर लग रहे हैं वो झूठे हैं। दादर पुलिस ने जून के महीने में दोस्तों प्राथमिकी दर्ज करके धोखाधड़ी मामले की जांच शुरू की थी। इस दौरान एक आरोपी से पूछताछ में पेडनेकर का नाम निकल करके सामने आया था। पेडनेकर ने कहा कि वो जल्द ही महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और राज्य के गृह मंत्री devendra fadnavis से मुलाकात करेंगी। पुलिस के मुताबिक पेडनेकर का नाम अभी प्राथमिकी में शामिल नहीं किया गया है। उन्होंने कहा कि जून से अब तक मामले के संबंध में तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। पेडनेकर का नाम भले ही अभी तक प्राथमिकी में दोस्तों दर्ज न किया गया हो, लेकिन पुलिस ने इस बात को लेकर के भरोसा जताया है कि मामले की जांच आगे बढ़ेगी और दोषियों के खिलाफ में सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी, उनके खिलाफ में एक्शन लिया जाएगा। पुलिस के तेवर ये साफ तौर से दर्शा रहे हैं कि शिंदे सरकार ने घोटालेबाजों के खिलाफ खुली छूट पुलिस को दे दी है। खास करके गृह मंत्री जो हैं महाराष्ट्र के devendra fadnavis, उन्होंने ताकि कार्रवाई के दौरान किसी भी तरीके की रियायत न दिया जाए घोटालेबाजों को। इसके अलावा टाटा एयरबस सी दो सौ पचानवे परिवहन विमान परियोजना महाराष्ट्र से गुजरात चले जाने के बाद राज्य में सियासी हलचल बढ़ गई है। हर कोई इस प्रोजेक्ट के जाने को लेकर के खास करके uddhav thackeray का खेमा एकनाथ शिंदे और devendra fadnavis की सरकार पर निशाना साधने की कोशिश कर रहा है। इस बीच राज्य के उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis ने इस सब के लिए maha vikas aghadi सरकार को ही जिम्मेदार ठहरा दिया है। devendra fadnavis ने कहा कि महाराष्ट्र से जा रहे प्रोजेक्ट और बंद होने वाले प्रोजेक्ट को लेकर के गलत नैरेटिव सेट करने का प्रयास किया जा रहा है अगाड़ी नेताओं की तरफ से, खास करके ठाकरे के लाडले आदित्य ठाकरे की तरफ से। हमारी सरकार को आए अभी तीन महीने हुए हैं। राज्य के बाहर अब तक जितने भी प्रोजेक्ट हुए हैं उनके लिए सिर्फ और सिर्फ पूर्व की महाविकास अघाड़ी सरकार ही जिम्मेदार है। इसके साथ ही उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis ने uddhav thackeray से सवाल पूछा कि महाराष्ट्र में आने वाले रिफाइनरी प्रोजेक्ट को किसने रोका था। मंत्रालय में मीडिया से बातचीत करते हुए devendra fadnavis ने यह बात कही। पिछले कुछ दिनों से राज्य से बाहर जा रहे प्रोजेक्ट को लेकर के विपक्ष की ओर से लगातार हो रही आलोचना को devendra fadnavis ने गंभीरता से लिया है। महाविकास अघाड़ी के दौरान वेदांता फॉक्सकॉन से लेकर के सैरिफॉन परियोजना राज्य से बाहर कैसे चली गई, ये devendra fadnavis ने ठाकरे से सवाल किया। इसका सबूत देते हुए devendra fadnavis ने विपक्ष पर कड़ा पलटवार किया है। इसी दौरान devendra fadnavis ने सवाल किया कि रिफाइनरी प्रोजेक्ट महाराष्ट्र में ही होगा, तीन लाख करोड़ का निवेश, एक लाख लोगों को रोजगार, पांच लाख को अन्य रोजगार प्रदान करने वाला रिफाइनरी प्रोजेक्ट किसने रोका था। यानी कि अघाड़ी सरकार की करतूतों को कहीं ना कहीं उजागर करने का काम कर रहे हैं devendra fadnavis। Fadnavis ने आगे कहा कि हमारी नई सरकार को आए अभी भी सिर्फ और सिर्फ तीन महीने ही हुए हैं। महाविकास अघाड़ी काल में जो नहीं हुआ वो हम करने की कोशिश कर रहे हैं। राज्य के लिए पच्चीस हजार करोड़ रुपए की निवेश परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है। महाविकास अघाड़ी काल में कोई भी महाराष्ट्र आने को तैयार नहीं था, कोई भी निवेश करने के लिए भी तैयार नहीं था। महाराष्ट्र में जो निवेश आया वो आपके प्रशासन के कारण महाराष्ट्र से बाहर चला गया। mva के दौरान कई प्रोजेक्ट राज्य से बाहर गए, हालांकि हमने इसे तब भी रोकने की कोशिश की जब हम विपक्षी बेंच पर बैठे हुए थे। यानी कि devendra fadnavis ने सीधे तौर पर विपक्षी दलों के जो अगाड़ी घटक है, खासतौर पर uddhav thackeray की, की गुट, गुट वाली shiv sena, ncp, राष्ट्रवादी congress पार्टी और इसके अलावा congress पार्टी जो लगातार ये छाती पीट रही है कि devendra fadnavis और eknath shinde की अपरिपक्वता की वजह से, उनके दरअसल अच्छे शासन ना होने की वजह से एक के बाद एक प्रोजेक्ट महाराष्ट्र छोड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, वो एक के बाद एक दूसरे राज्य में जा रहे हैं। इस पर तीखा पलटवार किया है devendra fadnavis ने और खास तौर पर रिफाइनरी प्रोजेक्ट का उन्होंने हवाला दिया है, जिसे लेकर के बड़े पैमाने पर रोजगार पैदा करने की बात कही गई थी, बड़े पैमाने पर निवेश की बात की गई थी, लेकिन अचानक से वो भी प्रोजेक्ट हाथ से निकल जाता है। तो इसके लिए ठाकरे नहीं तो और कौन जिम्मेदार हैं, ये devendra fadnavis ने पूछा है। और जो अभी अगाड़ी के नेताओं की तरफ से सरकार से सवाल पूछा जा रहा था, उनकी आलोचनाएं की जा रही थी, उस पर devendra fadnavis ने गंभीरता से जवाब देते हुए ये कहा है कि जितने भी प्रोजेक्ट यहां से जा रहे हैं या फिर कंपनियां महाराष्ट्र में अगर निवेश करने के बारे में नहीं सोच रही हैं, तो इसके लिए पूर्व का जो महाविकास अघाड़ी का शासन था, उनका जो तौर तरीका था, वो दरअसल इसके लिए जिम्मेदार है।
devendra fadnavis ने कहा कि महाराष्ट्र की सत्ता में आए हुए अभी हमें सिर्फ और सिर्फ तीन महीने हुए हैं, लेकिन हम महाराष्ट्र की जनता को ये भरोसा दिलाते हैं कि हम अपना लेवल बेस्ट ट्राई कर रहे हैं और किसी भी कीमत पर महाराष्ट्र की जनता को रोजगार दिलाने का काम, महाराष्ट्र में निवेश का काम, ये सारा कुछ हम करेंगे। इसके लिए वो प्रतिबद्ध हैं। लेकिन जो भी अगाड़ी की तरफ से जो नेता लगातार devendra fadnavis और eknath shinde को जो घेरने की कोशिश कर रहे हैं, वो साफ तौर से ये दिखाता है कि ये कितनी ज्यादा फ्रस्ट्रेशन है सत्ता गंवाने की, क्योंकि जो भी ये प्रोजेक्ट जा रहे हैं उसके लिए devendra fadnavis ने इन्हें ही जिम्मेदार ठहराया है कि आपका जो दरअसल कुशासन था महाराष्ट्र में, जिस तरीके से मनमाने ढंग से जो सरकार चलाई जा रही थी, कैसे जनता को लूटने का काम किया जा रहा था, तो ऐसे में कौन सा निवेशक आकर के आपके राज्य में निवेश करेगा। तो इसके लिए सीधे तौर पर पूर्व की सरकार की कार्य प्रणाली को लेकर के, कार्यशैली को लेकर के और जो लगातार घोटाले पर घोटाले निकल करके सामने आए हैं उसे लेकर के devendra fadnavis ने जिम्मेदार ठहराया है। कहीं ना कहीं uddhav thackeray की बोलती बंद कर दी है, क्योंकि खुद uddhav thackeray के लाडले आदित्य ठाकरे devendra fadnavis से सवाल पूछ रहे थे और उनका यहां तक कहना था कि अगर हम devendra fadnavis की जगह पर अगर हम राज्य के उप मुख्यमंत्री होते तो हम अपनी पार्टी से, दरअसल हम अपने पद से इस्तीफा दे देते, उप मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे देते। वैसे जब कई हजार, जो बारह हजार करोड़ रुपए का जो फाइन लगाया था एनजीटी ने eknath shinde सरकार पर आदित्य ठाकरे की वजह से, उनकी कार्यशैली की वजह से, क्या उन्होंने तब इस्तीफा क्यों नहीं दे दिया? अपने पर्यावरण जो मंत्रालय उनके पास में था, मंत्री बने हुए बैठे थे, क्यों नहीं इस्तीफा दे दिया? तो अपनी नाकामियों को ढकने के लिए विपक्षी खेमे के नेता बुरी तरीके से तिलमिलाए हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन सीधे तौर पर devendra fadnavis और eknath shinde गुट की तरफ से तीखा प्रहार किया गया है, मैं कहूंगा महाराष्ट्र के maha vikas aghadi घटक पर, और उससे कहीं ना कहीं उद्धव खेमे में सन्नाटा पसरता हुआ दिखाई दे रहा है। बहरहाल जो devendra fadnavis ने महाराष्ट्र के जो maha vikas aghadi घटक है उन्हें जवाब दिया है सिलसिलेवार तरीके से, और किशोरी पेडनेकर से जो इंटेरोगेशन की है और पुलिस ने भरोसा जताया है कि दोषियों को हम बख्शेंगे नहीं, इस पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरी बड़ी खबर के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड बने बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई बड़ी खबर लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।